हलो फ्रेंड्स रहा फेशन में आपका स्वागत है फ्रेंड्स यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर सब्सक्राइब पर ले और गंटी के बटन को जरूर दबाए ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकें और साथ या फेश्बुक पेज को भी जरूर फोलो करें आज मैं आपको बताऊंगी कि स्विंग मशीन जाम हो जाए तो उसे कैसे ठीक करें ये देखे मेरे पास उसा की टेलर डिलक स्विंग मशीन है और ही ये जाम चल रही है तो इसे हम ठीक करेंगे और आपको बताएंगे ये half shuttle सिलाई मशीन है आपके पास कोई भी company की half shuttle सिलाई मशीन हो उसे ठीक करने का तरीका सेम ही होता है इस वीडियो को देखकर के आप कोई भी मशीन आपके पास हो तो उसे आप ठीक कर लेंगे अब मैं आपको सिलाई करके बताती हूँ कि ये मशीन कैसे चल रही है और ये hard क्यों चल रही है ये देखें सिलाई तो अच्छी आ रही है लेकिन ये थोड़ा hard चल रही है हम इसकी शटल को खोल करके चेक करेंगे कि ये hard क्यों चल रही है ये machine hard चल रही थी तो मैंने सोचा इस वीडियो को मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं कि hard क्यों चल रही है hard चलने के दो कारण होते है पहला कारण है शटल में धागे का फज जाना तब भी machine hard चलती है यानि की jam चलती है और दूसरा कारण है friends देशे कहीं दिनों से हमने machine रखी हुई है और हमने इसको बहुत लोग टाइम बाद यूज कर रहे हैं तब हम oiling अगेरा नहीं करते हैं तब भी machine hard चलने लग जाती है तो हम इसको चेक कर लेते हैं शटल को खोल करके तो उसके लिए सबसे पहले हम machine को इस box से बाहर निकाल देंगे इसको हमने ऐसे खड़ा कर दिया सबसे पहले हम needle को उपर कर लेते हैं अब हम bobin case को भी बाहर निकाल लेते हैं अब हम subtle assembly के दोनों screw फोल लेंगे इसे hook race unit भी कहते हैं इस पूरी को, subtle को और कुछ लोग इसे नाल भी बोलते हैं अब हम इस unit को फूरा खोल करके देखेंगे कि धागा कहां फे फसा हुआ होता है और उसे हम कैसे बाहर निकालेंगे सबसे पहले हम इस hook को बाहर निकालेंगे अब हम इस ring holder पर जो screw लगा इसको खोल देंगे और अब हम इस ring को भी हटा लेंगे यह देखें इसमें थोड़ा सा दगा फसा हुआ है यह यहाँ पर फस जाता है जिससे यह hard चलने लग जाती है यानि जाम चलती है अब हम इसे साफ करके और oil भी कर देंगे इसमें तक यह आसानी से यह चलेगी और बहुत ही हलकी चलने लग जाएगी सभी पार्ट्स को हमने साफ कर लिया और जैसे हमने खोला उसी तरह से आपको टेप बाइस टेप इसे लगाना है सबसे पहले हम इसमें यह रिंग लगाएंगे और रिंग लगाने का तरीका यह देखे जिदर यह चपटी है इदर यह देखे यह फ्लेट है एकदम फ्लेट यह इसा इदर अंदर की तरफ रहना चीए और जो यह उठा हुआ इससा यह देखे यहां से इस तरह से वह उपर रहना चीए ऐसे और इसके बाद इसे लगाना आपको यह देखे इस रिंग होल्डर को लगाना यह जो इसमें होल दे रखा और यहां पर जो होल है इन दोनों को आपको मेच कराना है इस तरह से स्कूरू डार से इसे tight कर लें अब हम इस hook को लगाएंगे और hook को लगाते समय ध्यान रखेंगे यह बार की तरफ रहना चीया और यह उल्टी तरफ रहना चीया जो फ्लेट है यह उल्टी तरफ रहना चीया तो इसे आप ऐसे लगाएं यह देखे इसमें यह लग गया अब हम इसमें फिट कर देंगे इसको और ध्यान रखे यह आधा इसा इधर रहना चाहिए आधा ही सामने इधर कर रखा तो यह आधा पार्ट इधर की तरफ रहना चाहिए और इसी तरह से इसे लगाएंगे देखे पहले आप इसे लगा कर से होल मेच करा लें आप इसके यह देखे यह फिट हो गया अब हम इसमें इसको लगा देंगे इसे लगाना और खोलना बहुत ही आसान है थोड़ा हाथ से टाइट कर लें पहले आप अब इसक्रू ड्रावर की मदद से टाइट कर दीजे थोड़ा थोड़ा आप टाइट कर ले एक तरफ से पूरा टाइट नहीं करे नहीं तो यह तीर चाह लग जाएगा अब हम इसमें थोड़ा ओई डाल देते हैं अब हम इसमें बोबिन केश लगा देते हैं और इसे चला कर चेट कर लेते हैं अब हम इसमें बहुत ही स्मूथली चलने लगी है और बहुत ही हलकी होगी यह देखें और अगर इस तरह से अगर आपके मशीन में धागा पसा हुआ तो आप गर पर ही बहुत ही आसानी से उस धागे को निकाल सकते हैं और आपके मशीन गर पर ही ठीक हो सकती है आपको बाहर ले जाने की जरुत नहीं पड़ेगी एसी चोट चोटी जो हमारी मशीन में आने वाली प्रोब्लम को हम घर पर ही ठीक कर सकते हैं फ्रेंड्स आप मेरे वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें थैंक्स झाल